हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dayal Chaudhary, team CLC, team chemistry. GURUNEETi में आज अपन केमिकल बॉन्डिंग का पार्ट डिस्कस करने जा रहे हैं। इसके अंदर पुराने जो भी ईयर्स में क्वेश्चंस आए हैं उनका यहाँ पर डिस्कस करेंगे और कोशिश करेंगे उसके साथ चैप्टर का भी रिवीजन अपना चलता रहे। इससे आइडिया हो जाएगा एग्जाम में क्वेश्चन किस थीम से आते हैं और अपने को उस क्वेश्चन को अटैक कहाँ से करना है। खैर, इसी सीरीज में फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Hydrogen bonding is maximum in. यह पूछ रहा है कि एच बॉन्डिंग मैक्सिमम किसमें है। तो सबसे पहले तो अपने को यह जानना पड़ेगा कि एच बॉन्ड एक्चुअली होता क्या है। एच बॉन्ड एक प्रकार का डायपोल डायपोल अट्रैक्शन ही है। एच बॉन्ड आपका क्या है? डायपोल डायपोल अट्रैक्शन है। लेकिन ये जो बॉन्ड एनर्जी है वो 8 किलो कैलोरी पर मोल से ज्यादा हो जानी चाहिए। इससे कम होती है तो इसको वान डर वाल फोर्स बोल देंगे, इससे ज्यादा आती है इसको एच बॉन्ड बोल देंगे। 8 टू नियर बाई 42 के आसपास अगर बॉन्ड एनर्जी आती है। लेकिन याद रखना एच बॉन्ड तभी होता है जब हाइड्रोजन डायरेक्टली फोन से जुड़ा हुआ होता है। फोन एफ ओ एन है यहां, फोन का मतलब फ्लोरीन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन से जुड़ा हुआ। तो यहां पे देखिए मैक्सिमम किसमें देखने को मिलेगी, इथेनॉल। इथेनॉल की बात करें तो सी एच थ्री ओ एच, यहाँ पे हाइड्रोजन डायरेक्टली ऑक्सीजन से अटैच है तो दूसरे अल्कोहल के साथ ये सीधे सीधे एच बॉन्ड यहाँ पर बना सकता है। वाटर के साथ बनाना ये पहले तो आपस में मॉलिक्यूल की बात कर रहे हैं तो यहाँ बन जाएगा। डाई एथिल ईथर की बात करें तो यहाँ पर एच बॉन्डिंग की बात अपन नहीं करेंगे, ऑक्सीजन से डायरेक्टली अटैच यहाँ पे हाइड्रोजन है नहीं। इसी प्रकार ट्राई इथाइल एमीन की बात करें तो N C H three three tri ethyl बोला ना, सी टू एच फाइव कर दो, कोई दिक्कत नहीं। तो यहाँ पे भी एच बॉन्डिंग कम देखने को मिलेगी। तो सबसे ज्यादा एच बॉन्डिंग अपने को मिलने वाली है वो कहाँ है, इथेनॉल में। इसी प्रकार इथाइल क्लोराइड में भी आपको देखने को नहीं मिलेगी C H two H five C L, तो एच बॉन्डिंग यहाँ पे देखने को मिलेगी मैक्सिमम, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं अपन। Which of the following H bond is weak, सबसे कमजोर एच बॉन्ड कहां पर है? तो देखो सबसे स्ट्रॉन्ग तो कुछ सोचने की जरूरत नहीं है भाई, याद रखो आप, ये सबसे स्ट्रॉन्ग एच बॉन्ड यहां होता है। फिर इन सबको हटा दो और आगे बात करते हैं। सबसे स्ट्रॉन्ग तो यहां हो गया। इसके अलावा बात करें स्ट्रॉन्गनेस की बॉन्ड की तो सबसे स्ट्रॉन्ग आपको देखने को मिलेगा ये एच बॉन्ड। फिर इससे कमजोर आपको देखने को मिलेगा, इससे कमजोर आपको एच बॉन्ड देखने को मिलेगा। ये बॉन्ड की स्ट्रेंथ आ गई। लेकिन ये तो आपस में ही मॉलिक्यूल के बीच है, फ्लोरीन के साथ ही जुड़ा था, फ्लोरीन के साथ ही चेक कर रहे। अगर अदर एलिमेंट की बात करें तो ये वाला जितना हाई इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा दूसरे वाला उतना ही लो इलेक्ट्रोनेगेटिव होना चाहिए। ये सबसे स्ट्रांग हो गया। फिर इससे वीक कौन सा आ जाएगा ये, और सबसे वीक आपका कौन सा आ जाएगा ये वाला। तो यहां पे देखा जाए ये तो स्ट्रांग हो गई, अब यहां पर OH आ गया, OH वाला FS से वीक होता है। OH में भी अब देखा जाए तो सबसे स्ट्रॉन्ग कौन सा आ जाएगा, नाइट्रोजन वाला, फिर इससे वीक ऑक्सीजन वाला, और सबसे वीक फ्लोरीन वाला। तो वीकेस्ट पूछा है तो आपका यहां पर आंसर आ जाएगा फर्स्ट। नेक्स्ट बात करें, in which of the following compounds there is no H bond, किसमें एच बॉन्ड नहीं है। तो देखो यहां पे अगर अपन बात करें तो इसकी स्ट्रक्चर कुछ ऐसी लिखी जाएगी, कॉम्प्लेक्स कंपाउंड है और यहां पर इंटरस्टिशियल फॉर्म में एक वाटर का मॉलिक्यूल प्रेजेंट है और ये यहां पर इसके साथ आयनाइजेशन स्फीयर के साथ एच बॉन्ड से ही अटैच होता है, तो इसमें तो एच बॉन्ड आ गया। NH4OH, इसमें भी OH ग्रुप आ गया तो एच बॉन्ड देखने को मिलेगा। HF में एच बॉन्ड होता है ही, सोचने की जरूरत नहीं है। यहां पर आपको एच बॉन्ड देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि ये वाला हाइड्रोजन है वो कार्बन से जुड़ा हुआ है तो एच बॉन्डिंग में इन्वॉल्व नहीं होगा। तो आपका आंसर कौन सा चला जाएगा, फोर्थ। नेक्स्ट बात करें, the variation of the boiling point of the hydrogen halide in the order. देखो यहां पर तो ठीक चल रहा था, याद रखना कोवेलेंट मॉलिक्यूल अगर नॉन मेटल नॉन मेटल का है, उनका बीपी हो चाहे एमपी हो, मैं दोनों की बात करता हूं, बीपी हो चाहे एमपी हो, ये directly proportional to van der Waals force और van der Waals force inversely proportional to molecular weight. तो देखा जाए तो इनमें वांडरवाल फोर्स चेक करेंगे तो इधर मॉलिक्यूलर वेट बढ़ रहा है तो वांडरवाल फोर्स भी बढ़ा, वांडरवाल फोर्स बढ़ा तो बीपी एमपी भी बढ़े। लेकिन यहाँ पे एच बॉन्ड आ गया, एच बॉन्ड की स्ट्रेंथ वांडरवाल फोर्स से ज्यादा है, तो ऐसे में इसका अबनॉर्मली आपका बॉइलिंग पॉइंट क्या हो जाएगा, अधिक हो जाएगा। क्लियर? तो यहाँ पे अपने रीजन देंगे, there is strong hydrogen bonding between HF molecule. तो HF molecule के बीच स्ट्रॉन्ग एच बॉन्डिंग होगी जिस वजह से ये आपका आ जाएगा। क्लियर? फिर उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, dipole induced dipole interaction are present in which of the following pair. तो यहां पर देखें ये पोलर है तो ये डाइपोल हो गया, ये नॉन पोलर है, तो आपका ये तो हो गया डाइपोलर, ये आ गया इंड्यूस्ड डाइपोल, तो पहला ही इसमें आंसर हो जाएगा। यहाँ पे देखा जाए तो टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री आएगी तो इसका तो sp3 hybridisation है, सारे साइड एटम सेम है, म्यू क्या आ जाएगा जीरो।
ये तो दोनों ही यहाँ पे इंड्यूस्ड डायपोल हो गए, तो इसकी तो बात नहीं करेंगे। ये दोनों इंड्यूस्ड डायपोल हो गए, यहाँ पे ये भी डायपोल है, ये भी डायपोल है, तो ये तो डायपोल डायपोल अट्रैक्शन हो जाएगा। तो आपका आंसर कौन सा जाएगा यहाँ, फर्स्ट। नेक्स्ट बात करें, which of the following molecules has the maximum dipole moment. तो सबसे पहले तो इसका हाइब्रिडाइजेशन देखें, एसपी, एसपी होने की वजह से कुछ ऐसा हो जाएगा, बराबर अट्रैक्शन है दोनों तरफ, तो इसका म्यू क्या आ जाएगा, जीरो। ऐसे ही इसकी रेगुलर जियोमेट्री है, साइड एटम सारे सेम है, टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री है, तो इन दोनों का तो डायपोल ही नहीं है एक्चुअली। यहाँ पे बात करें नाइट्रोजन और एन एफ थ्री, दोनों में एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन है, दोनों में एक एक लोन पेयर है, तो ऐसे में ये पिरामिडल शेप रखेंगे, H H H, fluorine fluorine और ये फ्लोरीन, ये बात हो जाएगी, ठीक है। अब लोन पेयर की वजह से डायपोल ऊपर जा रहा है, मॉलिक्यूल पोलैरिटी ऊपर चलेगी, बॉन्ड पोलैरिटी भी देखो यहाँ ई एन ज्यादा है नाइट्रोजन की, तो ऊपर की तरफ ही है, लेकिन यहाँ पर ई एन फ्लोरीन की ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, तो यहाँ नीचे। तो यहाँ पर तो मॉलिक्यूल और बॉन्ड पोलैरिटी एक ही डायरेक्शन में है, तो दोनों जुड़ जाएंगे, और यहाँ पर मॉलिक्यूल पोलैरिटी और बॉन्ड पोलैरिटी अपोजिट डायरेक्शन में है, तो ये एक दूसरे को एंटी बैलेंस करने की कोशिश करेंगे, तो इसकी तो कम हो जाएगी। म्यू नॉट जीरो है यहाँ पे भी, यहाँ पे भी म्यू नॉट जीरो है, लेकिन यहाँ पे बॉन्ड पोलैरिटी और मॉलिक्यूल पोलैरिटी एक ही डायरेक्शन में है, इस वजह से ज्यादा किसकी कंसिडर करेंगे अपन, अमोनिया की। Next, experiment show that H two O has dipole moment. Experiment से पता चला कि एच टू ओ डायपोल मोमेंट रखता है। Where CO2 has not find out structure which least illustrated this fact, जबकि CO2 नहीं रखता। तो कौन सी स्ट्रक्चर होगी, देखो ये इधर खींच रहा है, ये इधर, तो क्या हो गया म्यू जीरो। यहाँ पे दो लोन पेयर है, दोनों लोन पेयर की वजह से ऊपर की तरफ जा रही है मॉलिक्यूल पोलैरिटी, इसकी ई एन इधर है तो ये भी ऊपर की तरफ जा रहा है, तो यहाँ पे म्यू नॉट जीरो। तो ये तो पोलर हो गया, ये नॉन पोलर हो गया, तो पहली स्ट्रक्चर ही एक्सप्लेन कर देगी। यहाँ पे अगर ये तो हो ही गया जीरो, अगर ये स्ट्रक्चर होती तो ये भी जीरो कर लेता, तो ये भी नहीं हो सकता। फिर अगर ये स्ट्रक्चर देखने को मिलेगी CO2 की, तो इसका म्यू जीरो हो ही नहीं सकता, इसमें भी इसका म्यू जीरो नहीं हो सकता। तो आपका आंसर कौन सा जाएगा, first. Next, identify the molecule which has permanent dipole moment. Permanent dipole रखने का मतलब है म्यू नॉट जीरो होना चाहिए। म्यू जीरो हो गया तो वो इंस्टेंट डायपोल माना जाता है। अगर कोई दूसरा आयन या दूसरा कोई डायपोल उसके कांटेक्ट में आता है तो उसमें पोलैरिटी आती है। तो ये तो गया परमानेंट डायपोल, मतलब म्यू नॉट जीरो ढूंढना है अपने को।
तो एच टू एस, वैसे तो हाइब्रिडाइजेशन की इसमें बात ही नहीं करेंगे। Bond form by pure p orbital, bond angle approx 90 के आसपास बोला जाता है इसका, ड्रेगो रूल लगा देंगे। तो यहाँ पे देखो ना, लोन पेयर एक ही डायरेक्शन में जा रहे हैं, इसका मतलब ये परमानेंट डाइपोल रखेगा। इसका एसपी हाइब्रिडाइजेशन है, ये लीनियर हो जाता है। इसका एसपी थ्री हाइब्रिडाइजेशन है, टेट्राहेड्रल है, और ये तो डाई एटॉमिक मॉलिक्यूल है, दोनों टर्मिनल एटम सेम है, तो इसका मतलब ये परमानेंट डाइपोल रखेगा। बाकी उन तीन के लिए mu naught zero. Which of the following set of molecule will have zero dipole moment? कौन सा सेट है जो जीरो डाइपोल मोमेंट रखेगा? पहला है नाइट्रोजन ट्राइफ्लोराइड। नाइट्रोजन ट्राइफ्लोराइड तो आपको अभी बताया था, ये कुछ ऐसा होगा, तो इसका तो म्यू जीरो हो ही नहीं सकता, तो इसका तो नहीं है, तो ये तो गया जीरो डाइपोल मोमेंट से। बेरिलियम डाइफ्लोराइड, हाँ ये हो सकता है बेरिलियम डाइफ्लोराइड। बेरिलियम डाइफ्लोराइड के लिए आप क्यों स्ट्रक्चर बना सकते हो, एसपी हाइब्रिडाइजेशन, ये जीरो रख देगा, तो इसके लिए म्यू जीरो हो जाएगा। फिर आपका वन थ्री ट्राई वाटर, वाटर का नहीं होता म्यू जीरो, आपको पता है। फिर ये आ गया वन थ्री ट्राई, इसका भी म्यू जीरो नहीं होगा। यहाँ पर यहाँ पे सी एल है तो रिजल्टेंट डाइपोल इधर की तरफ माना जाता है, तो इसका भी म्यू जीरो नहीं है, तो इनका तो नहीं है, सिर्फ एक का था, जबकि आपको जीरो वाले ढूंढने। यहाँ पे बोरोन ट्राइफ्लोराइड, तो बोरोन ट्राइफ्लोराइड की बात करें, F F F S P two आ गया म्यू जीरो। बेरिलियम डाइफ्लोराइड की बात करें तो ये रहा म्यू जीरो, तो इसके लिए भी म्यू जीरो है, इसके लिए म्यू जीरो है। कार्बन डाइऑक्साइड के लिए काफी देर से देख रहे हैं अपन, इसका म्यू जीरो है। अब वन फोर डाइक्लोरोबेंजीन, ये आता है वन फोर डाइक्लोरोबेंजीन, यहाँ पे सी एल, यहाँ पे C L, one two three four position आ गया, तो ये एक दूसरे को बैलेंस कर रहे हैं, एंटी बैलेंस, तो इसका म्यू क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। तो आपका यहाँ पे आंसर कौन सा जाएगा, सेकंड। ऐसे ही आप इन सब ऑप्शंस को चेक कर लेना, right. Which of the following is a polar molecule, कौन सा है जो पोलर मॉलिक्यूल है? एसपी थ्री हाइब्रिडाइजेशन है, तो यहाँ पर तो रेगुलर ज्योमेट्री आने वाली है, टेट्राहेड्रल, तो इसके लिए तो म्यू जीरो हो गया। यहाँ पे S P three D two hybridization है, और S P three D two hybridization होने का मतलब है एक्स ई एफ दो लोन पेयर आ गए तो स्क्वायर प्लेनर स्ट्रक्चर आ जाएगी। ये दोनों लोन पेयर एक दूसरे को बैलेंस कर देंगे, इस फ्लोरीन को ये फ्लोरीन और ये फ्लोरीन इसको, तो इसका म्यू क्या आ जाएगा, जीरो। जबकि आपको पोलर पूछा है, पोलर का मतलब mu naught zero. B F three की अभी स्ट्रक्चर बनाई थी प्रीवियस क्वेश्चन में, तो यहाँ पे भी जीरो हो गया, एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन है। एस एफ फोर इसका एस पी थ्री डी है, तो ये पाई शेप या शीशा शेप स्ट्रक्चर यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी, एक लोन पेयर आ जाएगा ये, तो इसका म्यू Not zero. Mu not zero होने का मतलब आपका आंसर कौन सा आ गया, फोर्थ आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, arrange following in order of increasing dipole moment. तो देखो सबसे कम तो इसका हो गया CO2 का जीरो, सबसे कम डायपोल तो किसका मान लिया जाएगा, CO2 का। फिर N2O का मान लो, अगर N2O की बात करें तो यहाँ पे ये मान सकते हैं लीनियर रहेगा ये, लेकिन ये EN difference की वजह से थोड़ी पोलैरिटी इधर मानी जाएगी, नाइट्रोजन है तो थोड़ी ये इधर रखेगा, तो ऐसे इक्वली नहीं है, बैलेंस नहीं है इक्वली, तो म्यू जीरो नहीं हो सकता, लेकिन कम है। अब ये दोनों है ये, तो याद रखना ये पाई शेप है और ये आपका कौन है, ये SO2, ये कैसा है, बेंट शेप। तो याद रखना पाई शेप की जब बात आती है और बेंट शेप की जब बात आती है तो SO2 है ना, SO2, तो ऐसे में ज्यादा डायपोल बेंट शेप का माना जाता है। तो आपका करेक्ट ऑर्डर कौन सा आ जाएगा, फर्स्ट आ जाएगा। Next, which of the following molecule is non polar in nature. कौन से हैं जो नॉन पोलर है? नॉन पोलर होने का मतलब वही म्यू किसका है, जीरो। तो यहां पे देखो इसकी अगर बात करें तो ये है H C double bond O H, clear. तो यहां पे देखा जाए तो ये sp2 hybridisation हो गया, एक तरफ तो हाइड्रोजन खींचने वाले हैं तो हाइड्रोजन की तो ये इनकम है इधर आएगा और एक तरफ ऑक्सीजन लेके जा रहा है, तो इसमें तो पोलैरिटी आ गई। यहाँ पे sp3d hybridisation है और टर्मिनल एटम सेम है, लोन पेयर एब्सेंट है, तो इसका म्यू क्या हो जाएगा, जीरो, क्योंकि रेगुलर ट्राइगोनल बाइपिरामिडल ज्योमेट्री आ गई, नॉन पोलर यही होगा। NO2 आपको पता है, इस टाइप की स्ट्रक्चर देखने को यहाँ पे मिलने वाली है बेंट, तो यहाँ पे भी डाइपोल होगा। POCl3 में टर्मिनल एटम डिफरेंट आ गए तो यहाँ पे भी डाइपोल होगा। याद रखना लोन पेयर आए या टर्मिनल एटम डिफरेंट हो तो साइड एटम डिफरेंट हो तो ऐसी कंडीशन में पोलैरिटी आ सकती है। तो आपका कौन सा रहेगा, सेकंड आंसर रहेगा। XeF2 is isostructural base. तो पहले से देखो ये कैसा है, इसका हाइब्रिडाइजेशन क्या आ गया, sp3d, sp3d है तो पांच हाइब्रिड ऑर्बिटल हैं लेकिन दो ही बॉन्ड बना रहा है, इसका मतलब तीन के पास लोन पेयर है। ये लोन पेयर 120 पे एक दूसरे को बैलेंस कर देंगे तो फ्लोरीन एक स्ट्रेट लाइन में आ जाएंगे, ये 180 का एंगल आ जाएगा, ये कैसा हो जाएगा, लीनियर। अब इनमें से लीनियर ढूंढ लो कौन सा है, ये रहा। इसका हाइब्रिडाइजेशन क्या है आपका, S P three D. तो ये लीनियर कैसा हुआ? आयोडीन, वो ही तीन लोन पेयर हैं इसके पास। आयोडीन के वैलेंस सेल में सेवन इलेक्ट्रॉन होते हैं, सिक्स तो ये आ गए, आ गए ये सी एल सेवन। अब ये सी एल माइनस इसको इलेक्ट्रॉन दे रहा है लोन पेयर, इसके वैकेंट डी ऑर्बिटल में। तो यहाँ पर ऐसा ये लीनियर आइसो स्ट्रक्चरल हो जाएगा किसके साथ है? फोर्थ के साथ। नेक्स्ट बात करें, which one of the following molecules contains no pi bond, किसमें पाई बॉन्ड नहीं है? यहां से देखो H double bond O double bond O, ये लोन पेयर पाई बॉन्ड देखने को मिलेगा। यहां पे भी पाई बॉन्ड देखने को मिलने वाला है, इसमें भी आपको पाई बॉन्ड देखने को मिलने वाला है, लेकिन एच टू ओ में सिर्फ आपको यहाँ पे सिग्मा बॉन्ड देखने को मिलेंगे। तो कौन सा आंसर आ जाएगा? Fourth. Which of the following organic compound has same hybridization as it combustion product CO2? कौन सा ऑर्गेनिक कंपाउंड है जो वही हाइब्रिडाइजेशन रख रहा है जो इनके कंबशन प्रोडक्ट मतलब CO2 में होता है? तो CO2 में sp है, तो ये लो एथेन, यहां पर तो कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन क्या आने वाला है? sp3 गया। एथाइन, यहां पर sp आएगा, एथाइन में यही तो होता है, ये भी sp, ये भी sp, तो आंसर आ जाएगा ये। इसमें sp2 आ जाएगा और एथेनॉल में फिर से sp3 आ जाएगा। Next, which of the following molecule is linear, कौन सा मॉलिक्यूल है जो लीनियर है? ये आ गया, अभी तो बनाई थी, याद रखना sp centre से डायरेक्ट जुड़े एटम हमेशा लीनियर होते हैं और sp2 से डायरेक्ट जुड़े एटम हमेशा प्लेनर माने जाते हैं। यहाँ sp3 हो गया, टेट्राहेड्रल है, ये लीनियर नहीं होगा। यहाँ sp3 है, दो लोन पेयर है, वी शेप आ जाएगा, बेंट शेप आ जाएगा, एंगुलर या मुड़ा हुआ बोल सकते हैं इसको। यहाँ पे sp3 है लेकिन एक लोन पेयर आने से वो ट्राइगोनल पिरामिडल हो जाएगा। तो आपका आंसर कौन सा जाएगा यहाँ? First. Next, in sp3 hybridization S character and P character, तो टोटल कितने ऑर्बिटल हो गए? फोर, तीन तो पी और एक एस, तो टोटल करेक्टर हंड्रेड है, इसमें फोर का डिवाइड कर दो, कितना आ गया? ट्वेंटी फाइव। तो एक एस है तो एस का तो हो गया ट्वेंटी फाइव, बाकी के तीन पी हैं तो उनका हो गया seventy five. Next, which is the most electronegative orbital, तो जितने ज्यादा एस करेक्टर उतनी ज्यादा ई एन, तो सबसे ज्यादा ई एन किसकी होगी यहाँ? फर्स्ट की आ जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, in which compound carbon does not have sp3 hybridization. तो यहाँ पे देखो sp3 hybridisation है, यहाँ पे भी आप कैलकुलेट कर लें sp3 है, यहाँ पे भी आप कैलकुलेट कर लें sp3 है। हाइब्रिडाइजेशन कैलकुलेट कैसे करना है याद रखो, n is equals to V plus M minus C plus A upon two. ये तो सेंट्रल एटम के वैलेंस इलेक्ट्रॉन है जिसका अपने को हाइब्रिडाइजेशन देखना है। ये मोनोवेलेंट साइड एटम है, साइड एटम हमेशा मोनोवेलेंट ही काउंट करने हैं। यहाँ पे देखा जाए ये चार्ज ऑफ केटाइन है, उस स्पेस में कितना केटाइनिक चार्ज है, एनायनिक चार्ज आ गया ये, फिर टू का डिवाइड कर दो। जैसे इसका कैलकुलेट करना है तो कार्बन का देखना पड़ेगा, सेंट्रल एटम के वैलेंस इलेक्ट्रॉन कार्बन के फोर, मोनोवेलेंट एटम कितने हैं फोर, चार्ज इन पे है नहीं तो कितना आ गया फोर, फोर आने का मतलब sp3। अगर दो आ गया sp, तीन आ गया sp2, three आ गया, दो आ गया sp, तीन आ गया sp2, चार आ गया sp3, आपका फाइव आ गया तो sp3d, six आ गया तो sp3d2 और सेवन आ गया तो sp3d3। तो सेम ऐसे ही सॉल्व करेंगे, इनमें sp3 आ जाएगा, लेकिन यहाँ देखो फोर टू सिक्स थ्री आया है तो यहाँ sp2 है। इसकी स्ट्रक्चर भी देखना चाहे तो कुछ ऐसी देखने को आपको यहाँ पे स्ट्रक्चर मिलेगी। क्लियर? तो यहाँ पर sp3 ना होके ये कौन सा हाइब्रिडाइजेशन रख रहा है sp2, तो आपका आंसर ये हो जाएगा। Next, the hybridization of nitrogen atom in amines. Amine के अंदर बात करें तो नाइट्रोजन का हाइब्रिडाइजेशन ये लो एमाइन, तो इसके अंदर इसका हाइब्रिडाइजेशन क्या आएगा sp3। Next, what is the hybrid and oxidation state of two oxygen atom in H2O2? इसकी स्ट्रक्चर ओपन बुक लाइक होती है, वैसे बोला जाए तो half open book like structure होती है। तो ये प्रॉक्सी लिंकेज है, होमोलाइटिक क्लीवेज होगा यहाँ पर। तो यहाँ पे इसकी ई एन ज्यादा है तो इस पर माइनस वन माइनस वन, दोनों की ऑक्सीडेशन स्टेट माइनस वन होगी, दोनों के बाद दो दो लोन पेयर है। तो याद रखो दो सिग्मा दो लोन पेयर मतलब हाइब्रिडाइजेशन sp3 है, इसका भी sp3 है, तो आपका आंसर चला जाएगा सेकंड। हाँ, एक चीज यहाँ पे और देख सकते हैं, half open book like structure या ओपन बुक लाइक स्ट्रक्चर किस किस में मिलेगी, जिनके पास दो सेंटर हो, दोनों सेंटर का sp3 hybridisation हो, दोनों के पास दो दो सिग्मा और दो दो लोन पेयर हो, तो वो half open book like structure देते हैं। Next, the decreasing order of the bond angle of the following hydrides is. आपको यहाँ पे बॉन्ड एंगल बताना है, तो देखो सबसे पहले तो NH3 की बात कर लो। NH3 में तो हाइब्रिडाइजेशन है sp3, तो यहाँ पर तो बॉन्ड एंगल आएगा, एक लोन पेयर आ गया तो थोड़ा दब जाएगा, बॉन्ड एंगल 107 के नियर बाई रहेगा। लेकिन ड्रेगो रूल को अगर इंक्लूड करें तो आप बात करें P H three N H three, sorry A S H three S B H three, तो अगर मैं ड्रेगो की बात करने पे आया तो ड्रेगो ये बोलता है कि अगर सेंट्रल एटम थर्ड और हायर पीरियड का है और टर्मिनल एटम की ई एन 2.1 या उससे कम है तो वहां बॉन्ड प्योर पी ऑर्बिटल बनाएगा, हाइब्रिडाइजेशन नहीं होगा, इसलिए इनके बॉन्ड एंगल नियर बाई 90 के होंगे। तो जैसे जैसे सेंट्रल एटम की साइज बढ़ती जाएगी बॉन्ड एंगल और कम होता जाएगा, तो बॉन्ड एंगल का सीक्वेंस आएगा ये। तो सबसे ज्यादा एन एच थ्री, फिर पी एच थ्री, फिर ए एच थ्री, फिर एस बी एच थ्री, कौन सा आ गया, फर्स्ट आ जाएगा। The type of hybrid orbital of nitrogen in NO2, तो वही सीन उससे अगर निकाल लें, एन नाइट्रोजन के वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने हैं, 5, साइड एटम ऑक्सीजन काउंट करेंगे नहीं, कैटायनिक चार्ज को माइनस कर दो, डिवाइड बाई 2, तो कितना आ गया 4 बाई टू, तो कितना आ गया 2, इसका तो हाइब्रिडाइजेशन आ गया एस पी। सबका निकाल सकते हो आप ऐसे, जैसे इसका निकालना हो एन is to nitrogen के वैलेंस इलेक्ट्रॉन 5, एनायनिक चार्ज को जोड़ना होता है, सिर्फ मैग्नीट्यूड उठाना है, 2 तो आ गया 3, 3 मतलब एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन हो गया। इसकी बात करें नाइट्रोजन के वैलेंस इलेक्ट्रॉन 5, टर्मिनल एटम कितने हैं 4, कैटायनिक चार्ज को माइनस कर दो, डिवाइड बाई 2 आ गया 4, तो हाइब्रिडाइजेशन इसका आ गया S P three, S P, S P two, S P three, first answer हो जाएगा यहाँ। नेक्स्ट बात करें, in which of the following molecule would you accept the nitrogen bond to be longest. देखो यहां पर अगर देखा जाए ना तो इसकी स्ट्रक्चर आपने एनसीईआरटी पी ब्लॉक में दे रखी है, डबल बॉन्ड ओ, ये कोऑर्डिनेट, ये एन डबल बॉन्ड ओ, तो इसका जो बॉन्ड लेंथ है लगभग 175 पिकोमीटर के आसपास होता है, 175। इसकी अगर देखा जाए इसका जो बॉन्ड लेंथ है वो आपका 147 पिकोमीटर के नियर बाई ही होता है। यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड आ गया, सवाल ही नहीं उठता। यहाँ पे भी ट्रिपल बॉन्ड मान लो या रेजोनेटिक स्ट्रक्चर भी लाओ तो भी आपका यहाँ डबल बॉन्ड तो आपको बोलना ही पड़ेगा। तो कुल मिलाकर के सिंपल सी चीज है, सबसे ज्यादा बॉन्ड लेंथ कहाँ मिलेगी आपकी, सेकंड के पास मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, which of the following species contains equal number of sigma and pi bond. किसमें सिग्मा और पाई बॉन्ड इक्वल है? तो सबसे पहले तो इसकी मैं बात करूं तो यहां से देखा जाए C H H C triple bond N C triple bond N, तो सिग्मा 1 2 3 4 5 6, 6 सिग्मा है, 1 2 3 4 पाई 4 है, तो ये तो गया। यहां पे देखा जाए C double bond O O H O minus, तो यहाँ पे one two three four sigma है, पाई एक है, ये भी गया। एक्स ई एफ, इसको देखें X E double bond O double bond O double bond O double bond O, चार सिग्मा है, चार पाई है, तो आंसर कौन सा जाएगा? थर्ड। यहाँ पे भी अपन बात नहीं कर सकते, यहाँ पे भी सिग्मा और पाई इक्वल नहीं है, पाई बॉन्ड वहां पर ज्यादा देखने को मिलेगा। Next, which of the following pair of ions are isoelectronic and isostructural. तो देखो सारे इलेक्ट्रॉन जोड़ने की जरूरत नहीं है, वैलेंस सेल के इलेक्ट्रॉन जोड़ लो और ये देख लो वो एक ही पीरियड के हैं क्या। तो देखो ये दोनों एक ही पीरियड के हैं, यहाँ हो सकता है। इसका भी हाइब्रिडाइजेशन sp3 है, इसका भी sp3 है। कैसे? सेंट्रल एटम क्लोरीन है तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन सेवन, मोनोवेलेंट जोड़ते हैं, जबकि ये तो पॉलीवेलेंट होता है ना, ऑक्सीजन एक से ज्यादा बॉन्ड बनाता है, मल्टीपल बॉन्ड, इसलिए इसको काउंट नहीं करेंगे। एनायनिक चार्ज को जोड़ना होता है तो हाइब्रिडाइजेशन आ गया sp3, और sp3 में तीन सिग्मा ही है, तीन साइड एटम है, बाकी एक लोन पेयर आ गया तो ये पिरामिडल है। ऐसे ही सल्फर वाले का देख लो, सिक्स है वैलेंस इलेक्ट्रॉन, दो ए नाइन को जोड़ दो और sp3, तीन साइड एटम, तीन सिग्मा, एक लोन पेयर, पिरामिडल ये हो गया। अब देखो ऑक्सीजन के वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं? सिक्स, तो ऐसे कितने ऑक्सीजन है? तीन, तो सिक्स थ्री जा एटीन, एक आप ये क्लोरीन है उसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन सेवन, एटीन और सेवन कितना आ गया? ट्वेंटी फाइव, एक इलेक्ट्रॉन ये आ गया ट्वेंटी सिक्स। वैसे इसका कैलकुलेट करें सिक्स और इनके भी सिक्स सिक्स होते हैं, तो एटीन और सिक्स ट्वेंटी फोर, दो ये जोड़ दो ट्वेंटी सिक्स, तो आइसो इलेक्ट्रॉनिक भी है और आइसो स्ट्रक्चरल भी है, ऐसे चेक करना है। इनको तो सीधे ही डिनाई कर दो, ये एक पीरियड के है ही नहीं, तो आइसो इलेक्ट्रॉनिक कैसे होंगे, ये सीधे डिनाई हो जाएगा, ये डायरेक्टली डिनाई हो जाएगा। Maximum bond angle at nitrogen in present in which of the following, तो सोचने की जरूरत नहीं है, यहाँ पे एसपी अभी तो निकाला था थोड़ी देर पहले, तो यहां पर आपको 180 का बॉन्ड एंगल देखने को मिलेगा। In which of the following pair both the species are not isostructural, कौन सी स्पीसीज है जो आइसोस्ट्रक्चरल नहीं है? डायमंड sp3 रहेगा, टेट्राहेड्रल रहेगा, सिलिकॉन कार्बाइड को आर्टिफिशियल डायमंड कहते हैं, सेम स्ट्रक्चर देगा। NH3 pyramidal है, PH3 pyramidal है, XeF4 square planar है, जबकि ये टेट्राहेड्रल है। हाइब्रिडाइजेशन इसका तो sp3d2 है और इसका sp3 है, तो कौन सा आ गया? Third. Next, predict the correct order among the following. तो देखो रिपल्सन का ऑर्डर दिया हुआ है, तो याद रखो lone pair lone pair repulsion सबसे ज्यादा, फिर लोन पेयर बॉन्ड पेयर, और सबसे कम जो रिपल्सन हो गया वो हो गया बॉन्ड पेयर बॉन्ड पेयर। अब बॉन्ड पेयर बॉन्ड पेयर में भी देखना चाहिए ना, तो पाई पाई ज्यादा स्पेस घेरता है, तो पाई पाई का सबसे ज्यादा, फिर पाई सिग्मा का और फिर सिग्मा सिग्मा का। खैर यहाँ पे देखो लोन पेयर लोन पेयर, फिर लोन पेयर बॉन्ड पेयर और फिर बॉन्ड पेयर बॉन्ड पेयर, तो कौन सा आंसर चला जाएगा, फोर्थ। नेक्स्ट बात करें, कॉलम मैच करना है, सबसे सिंपल सवाल होते हैं ये। X E F six hybridization क्या आ गया, S P three D three, एक लोन पेयर है तो डिस्टोर्टेड ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री यहां देखने को मिलेगी, डायरेक्ट ही मैच हो गया ये। X E O three valence electron कितने, एट में टू का डिवाइड करो फोर, एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन है, तीन साइड एटम है, मतलब तीन सिग्मा बनाएगा, एक लोन पेयर है, लोन पेयर आने का मतलब पिरामिडल शेप, ये इससे मैच हो जाएगा। X E O F four की बात करूं तो एट और फोर ट्वेल्व है, ट्वेल्व में टू का डिवाइड करो आ गया सिक्स, मतलब S P three D two. अब इसमें साइड एटम देखो चार एक पांच, फाइव साइड एटम है, एक लोन पेयर है तो स्क्वायर पिरामिडल बनेगा ये। एक्स ई एफ फोर की मैं बात करूं, एक्स ई एफ फोर से आप बात कर लो, इसका हाइब्रिडाइजेशन क्या है, S P three D two, चार सिग्मा है, दो लोन पेयर हैं, तो दो लोन पेयर हैं तो वो लोन पेयर ऊपर नीचे आएंगे तो स्क्वायर प्लेनर यहाँ पर ज्योमेट्री देखने को मिल जाएगी। तो ये आ गया, तो फर्स्ट के तो आना चाहिए वन, ऐसे दो हैं, बाकी ये दो तो गए। सेकंड के आना चाहिए थर्ड, तो सेकंड के थर्ड वाला ये एक ही है, तो ये लो आंसर मैच हो गया। अगर बाकी नहीं भी आते तो आपको फिर आगे देखना चाहिए तो थर्ड के फोर्थ आ ही रहा है इसके लिए, तो आपका आंसर कौन सा चला जाएगा, fourth. Next, the pair of electron in the given carbanion ये इज प्रेजेंट कौन से हाइब्रिड ऑर्बिटल में होगा? तो देखो सिंपल सा है, हाइब्रिड ऑर्बिटल होता है सिग्मा प्लस लोन पेयर। तो यहाँ पे देखो एक सिग्मा है, माइनस का मतलब लोन पेयर होता है, तो एन की वैल्यू क्या आ गई, दो, तो दो आने का मतलब एसपी हाइब्रिडाइजेशन, यहाँ आंसर आ जाएगा SP. Next, consider the molecules CH4 NH3 H2, which of the given statement is false. तो देखो बॉन्ड एंगल के लिए दे रखे हैं, तो मैं बॉन्ड एंगल सेट ही कर देता हूं ना इनका। CH4 रेगुलर ज्योमेट्री है, सॉरी CH4 रेगुलर ज्योमेट्री है, sp3 हाइब्रिडाइजेशन है, वन जीरो नाइन का बॉन्ड एंगल होगा, one zero nine two eight. फिर आपका NH3, NH3 sp hybridization है, लेकिन एक लोन पेयर आ गया जिस वजह से बॉन्ड एंगल थोड़ा कम हो जाएगा, वन जीरो सेवन के आसपास आ जाएगा। और ये आपका H2 आ गया, sp3 हाइब्रिडाइजेशन है, लेकिन इस बार लोन पेयर दो है और ज्यादा रिपल्सन लगेगा, बॉन्ड एंगल कम हो जाएगा, वन जीरो पॉइंट फाइव डिग्री के आसपास आ जाएगा। तो देखिए पहला कह रहा है the H O H bond angle in H two is larger than H C H, सवाल ही नहीं उठता, ये तो कम है बॉन्ड एंगल इससे, तो ये पहला हो गया फॉल्स, और अपने को फॉल्स ही ढूंढना था।
बाकी आप इससे चेक कर लेना, सारे चेक हो जाएंगे। Next, in the structure ClF3 the number of lone pair of electrons on central atom chlorine. मैं शायद CF3 बोल गया, ये ClF3 है। तो यहाँ पे देखो क्लोरीन के वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने हैं, सेवन, तीन ये आ गए साइड एटम, सेवन और थ्री टेन डिवाइड बाई टू कितना आया five. Hybridization sp3d, five hybrid orbital होने चाहिए तो पांच सिग्मा बनने चाहिए। तो देखो यहाँ पर तो तीन ही साइड एटम है, तीन सिग्मा बनेंगे, बाकी दो बच गए, फाइव में से थ्री माइनस के टू, तो मतलब वो दो लोन पेयर है। सेंट्रल एटम के पास कितने लोन पेयर हैं? सेंट्रल का पूछा है, टर्मिनल का नहीं पूछा। टर्मिनल का पूछता तो हर फ्लोरीन के पास तीन है, नाइन और जुड़ जाते। Which of the following molecule represent the order of hybridization sp2, sp2, sp, sp। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, और चलना है लेफ्ट टू राइट। तो देखो दो सिग्मा, एक ये रहा सिग्मा, तीन सिग्मा है, तो sp2, one two three, एक हाइड्रोजन और दो सिग्मा इधर आ गए, sp2, इतना था तो सही जा रहा था। एक सिग्मा ये रहा, एक ये रहा, दो, एक हाइड्रोजन, ये सिग्मा, ये भी sp2 होगा, मतलब यहां से ये गलत हो गया। फिर यहाँ पे देखें ये sp3 आ गया, तीन और एक चार सिग्मा आ गई गया। यहाँ पे देखो दो सिग्मा ये रहा, एक पाई बॉन्ड और एक सिग्मा यहाँ है, तो दो तीन सिग्मा आ गए, तो sp2। यहाँ पे भी एक दो, एक सिग्मा तो ये रहा, एक सिग्मा ये रहा, एक सिग्मा ये रहा, तो यहाँ पे भी क्या आ गया sp2। अब देखो इसके पास एक सिग्मा इधर है, एक सिग्मा इधर है। मल्टीपल बॉन्ड की कंडीशन में पहला बॉन्ड सिग्मा, बाकी सारे पाई, दो ही सिग्मा है तो sp, और यहाँ पे भी एक सिग्मा ये हाइड्रोजन बना रहा है, एक सिग्मा इधर है sp, तो कौन सा आंसर आ जाएगा, थर्ड आ जाएगा। नेक्स्ट वही मैच करना है, XeF4 का अभी देखा था sp3d2 है, तो ये स्क्वायर प्लेनर हो गया, तो स्क्वायर प्लेनर कहाँ गया, ये लो सेकंड, पहले में सेकंड आना चाहिए, सेकंड वाले ये दो है, ये तो गया। फिर XeF6 इसका भी अभी देखा था थोड़ी देर पहले, sp3d3 distorted octahedral, तो इसमें आना चाहिए थर्ड, थर्ड यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी अभी डिसाइड नहीं हो पाएगा। फिर यहाँ पे देखो sp3d2 square pyramidal आएगा, तो ये फोर्थ, ये रहा फोर्थ, ये मैच हो गया। और अगर ये नहीं आता तो इससे मैच कर लेते, ये तो sp3 हो गया ना, और एक लोन पेयर है तो pyramidal fourth. Next column match करना है, वही स्ट्रक्चर ज्योमेट्री हाइब्रिडाइजेशन निकालो बस। sp3d hybridization है, मतलब पांच हाइब्रिड ऑर्बिटल, पांच सिग्मा होने चाहिए, फाइव के फाइव सिग्मा है यहाँ, फाइव साइड आइटम है, तो ट्राइगोनल बाई पिरामिडल ज्योमेट्री आ जाएगी। तो ये तो आ गया फोर्थ। अब फोर्थ वाला कितना है, एक तो ये है, एक ये है, मतलब ये दो तो गए।
फिर S F six S P three D two है, मतलब छह सिग्मा होने चाहिए, छह के छह है तो ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री आ जाएगी इसकी। तो ये आ गया थर्ड, तो थर्ड इसमें भी है, थर्ड इसमें भी है, डिसाइड नहीं हो पाएगा। आगे चलो, B R F three seven और फाइव ट्वेल्व है, S P three D two, तो ऐसे में यहां पर क्या आ जाने वाला है, सिक्स सिग्मा होने चाहिए, पांच है, एक लोन पेयर आ गया तो स्क्वायर पिरामिडल, तो ये मैच हो गया इससे फर्स्ट, ये रहा फर्स्ट, लेकिन इसमें सेकंड, तो ये तो गया, तो मैच हो गया ये। फिर भी इसका देखना चाहिए तो S P two trigonal planar, ऐसे आप इनको चेक करेंगे। Next B F three is planar, बिल्कुल सही बात है, बी एफ थ्री प्लेनर है, क्यों है प्लेनर है, एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन है and electron deficient, valence electron two two four two six है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है no doubt. Hybridization and number of electron around the central atom, hybridization S P two है, सेंट्रल एटम के अराउंड सिक्स इलेक्ट्रॉन है, एस पी टू सिक्स, ये रहा सेकंड आंसर आ जाएगा। Next, amongst the following which one will have maximum lone pair lone pair electron repulsion, सबसे ज्यादा lone pair lone pair repulsion किसमें है, तो देखो इसका हाइब्रिडाइजेशन क्या है, S P three D two, तो पांच सिग्मा है, एक लोन पेयर, एक अकेला लोन पेयर है तो lone pair lone pair repulsion यहां है ही नहीं। फिर यहां जाए, इसका हाइब्रिडाइजेशन सिक्स और फोर, सिक्स और फोर टेन, मतलब एस पी थ्री डी, तो पांच सिग्मा होने चाहिए, चार है, एक ही लोन पेयर है, एक ही लोन पेयर तो lone pair lone pair repulsion हो ही नहीं सकता। यहां पे आ जाए, S P three D hybridization है, सिग्मा दो है, इसका मतलब लोन पेयर तीन है। यहां पे देखा जाए C L F three seven और three ten, S P three D इसका है, टर्मिनल एटम कितने हैं, तीन है, होने चाहिए थे कितने, पांच, मतलब दो लोन पेयर है, तो ज्यादा लोन पेयर किसके पास है, इसके पास, तो lone pair lone pair repulsion सबसे ज्यादा यहां पर है। नेक्स्ट कॉलम मैच करना है, वही एन एच थ्री सबको पता है, S P three hybridization trigonal pyramidal, pyramidal बोल दो या ट्राइगोनल पिरामिडल बोल सकते हैं आप इसको। एक के तो आ गया थ्री, अब थ्री वाले दो ही हैं, मतलब ये दो तो गए। C L F three S P three D hybridization आ गया, तीन सिग्मा है, दो लोन पेयर हैं, बेंट टी शेप यहां देखने को मिलेगी, ये रहा टी शेप, फोर्थ, फोर्थ इसमें भी है, फोर्थ इसमें भी है। पी सी एल फाइव है, regular geometry S P three D hybridization trigonal bipyramidal second, second इसमें आ गया, ये गलत हो गया, ये सही हो जाना है। और फिर वही इसका स्क्वायर पिरामिडल आ ही जाएगा, ये पहले भी कर चुके हैं, तो आपका आंसर कौन सा चला जाएगा, फोर्थ।
अब बात करते हैं last question, the correct order of bond angles in the following compounds and species. Bond angle का करेक्ट ऑर्डर देखना है, तो देखो इसका एसपी हाइब्रिडाइजेशन है 180, इसका यहां आना बनता है। ये पिरामिडल है 107 और ये तो टेट्राहेड्रल है 109 आ गया, गलत। ये भी गलत हो गया, CO2 यहां आ ही नहीं सकता, CO2 यहां आ गया, ये 109 अभी कैलकुलेट किया, 107, ये sp3 104, तो ये एकदम करेक्ट ऑर्डर आपका हो जाएगा। I hope ये वीडियो आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगा। ऐसे केमिकल बॉन्डिंग सेकंड पार्ट उसमें अपन डिस्कस करेंगे एमओटी और अदर क्वेश्चंस फिजिकल बॉन्ड से रिलेटेड। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you, जय CLC.